Assalamualaikum Viewers Welcome back to my channel Cooking Tour आज मैं बनाने जा रही हूँ पंजेरी पंजेरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 100 gram खोपरा 100 gram गोंद 100 gram काजू 100 gram बदाम 100 gram पिष्टा 100 gram अख्रोट 100 gram पिष्टा 100 gram अख्रोट 100 gram सूगा खजूर 100 gram अख्रोट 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 दाल हंड्रेड ग्राम मखाना, वन टेबल स्पून मेती दाना, टू टेबल स्पून कंगी के बींच, मैंने यहां पर घी लिया है, खरीबन वन केजी, हम इसको एक कडाई में दाल देंगे, और इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे, गी आच्छे से घरम होने के बाद हम इसमें दा रहेंगे गॉंड्ड स्पून और इसको अच्छे से प्राई कर लेंगे, हो और अखे से फ्राइग करना है, ताकि आप अच्छा ना रहे से तक हारए, और उपर से अच्छे से यह देखे ऐसी तरह हमें गोन को फ्राइ करना है अब हम फ्राइ कर लेंगे बदाम बदाम को ज्यादा फ्राइने करना है एकदम लाइट फ्राइ करना है यह देखे इसी तरह हमें फ्राइ करना है फिर हम फ्राइ कर लेंगे काजू काजू को भी हम ऐसे फ्राइ कर लेंगे जैसे बदाम को फ्राइ किया था अब हम फ्राइ करेंगे अखरोट पिश्टा फ्राइ कर लेंगे अब हम फ्राइ करेंगे खोपरा खोपरे को अच्छे से फ्राइ करना है ताकि वह गोल्डन ब्राउन हो जाए यह देखे इसी तरह हमें फ्राइ करना है अब हम फ्राइ कर लेंगे खजूर खजूर फ्राइ होने के बाद हम फ्राइ कर लेंगे उरत डाल को भी अच्छे से फ्राइ करना है उसके बाद हम फ्राइ कर लेंगे मेथी दाना और कंगी के बीन्च अब हम फ्राइ कर लेंगे मखाना मखाने को लास्ट में फ्राई करना है क्योंकि ये सारा घी अब्जर्व कर लेता है इसलिए हम मखाने को लास्ट में फ्राई कर लेंगे ये देखे इसी तरह हमें मखाने को फ्राई करना है ये देखे सारे ड्राइपर्स हमारे फ्राई हो गए है अब हम इतको प्राइंड कर लेंगे पेले हम गौन्द ग्राइंड कर लेंगे फिस खौपरा फिर भीष्परोर्स याईनी काजू बदाम पिस्टा अख्रोट फिर हम उद्ध कर लेंगे खजूर तरह का पूरेत पेलोप जी मेठी और मेथी दाना और पफाँ कोषा है यह देखिए हमारा ड्राइफ्रूट्स का मिक्षर बन करके तयार है अब हम इसमें चीनी डालेंगे 300 ग्राम में अपे लिया है चीनी आप मीठा ज्यादा पसंद करते हो तो और थोड़ा भी आड़ कर सकते हो और कम पसंद करते हो तो 300 ग्राम ही डाला चीनी के जगा आप गूर भी आड़ कर सकते हो यह पंजेरी बहुत ही हलके लिए अच्छी होती है यह देखिए पंजेरी बन करके तयार है आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करना थैंक यू फर वाचिंग